हेलो दोस्तों, इसके पिछले वीडियो में हमने पॉलिटी के important topics देखा था प्रीलिम्स 2022 के लिए कि 2013 से 2021 में वो कौन-कौन से टॉपिक हैं जिससे क्वेश्चन रिपीट होते हैं एग्जाम में। इस वीडियो में हम लोग इकोनॉमिक्स के ऊपर बात करने वाले हैं कि इकोनॉमिक्स में कौन-कौन सा टॉपिक है जो बार-बार रिपीट होते हैं, जिससे क्वेश्चन बनने की चांसेस जो है वो बहुत ज़्यादा होती हैं, तो उसके ऊपर बात करने वाले हैं। तो सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है वो है बैंकिंग सिस्टम इन इंडिया। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसके अंदर जो टॉपिक आता है उस टॉपिक से किस तरीके से क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है। 13 में 2 क्वेश्चन पूछा गया, 15 में 2 क्वेश्चन, 16 में 3 क्वेश्चन, 17 में, 18 में, 19 में। आप आगे देखिए 20 में पूछा गया है, 21 में पूछा गया है, 21 में 2 क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि अपने आप में ये जो हमारा टॉपिक है बैंकिंग सिस्टम इन इंडिया, ये कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो इस टॉपिक को आपको बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर करना है और मान के चलिए कि मिनिमम 2 क्वेश्चन और मैक्सिमम 3 से 4 क्वेश्चन आपका इस टॉपिक से सही होने की चांसेस हो जाते हैं अगर आप इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर करते हैं। फिर मनी सप्लाई इन इंडिया, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ पे देखिए, ये इन्फ्लेशन इन द economy 2013 में पूछा, 21 में आया। फिर ओपन मार्केट ऑपरेशन ये 2015 में आया। फिजिकल डिफिशियंसी 17, यानी कि ये सारे इसके अंदर में टॉपिक आते हैं। ये मेन टॉपिक हो गया, ये सब टॉपिक हो गया। अब यहाँ पे देखिए कि केवल 2021 में देखिए तो इससे यहाँ पे 1 2 3 क्वेश्चन आया है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये मनी सप्लाई इन इंडिया। तो इन सारे सब टॉपिक को आपको क्या करने हैं, प्रिपेयर करने हैं। ठीक है दोस्तों, 27 मार्च 2022 को Unacademy civil service championship test होने वाला है, जो कि अनअकैडमी के द्वारा ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है। इसमें हजारों स्टूडेंट भाग ले रहे हैं, आप भी इसमें पार्टिसिपेट करिए। सभी टेस्ट देने वाले को इसमें सर्टिफिकेट पार्टिसिपेशन जो है वो आप सभी को मिलने वाला है। और इसके साथ साथ जो रैंक होल्डर हैं, यानी 1 से 5th rank जिनका आएगा, उनको मैक, आईफोन, टैबलेट और इस तरीके के जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट हैं वो मिलेंगे। और इसके साथ जिनका रैंक कम आएगा उनको अमेज़न गिफ्ट वाउचर दिया जाएगा। ये जो टेस्ट है वो दोनों ही पेपर का होगा, जीएस का भी और सीसेट का भी। जीएस का जो टाइमिंग है वो 10 से 12 का है और सीसेट का टाइम 2 से 4 बजे का है। तो आप दोनों में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो लिंक पे क्लिक करके आप अभी इनरोल कर लीजिए। और याद रखिए 27 मार्च 2022 यानी संडे को मॉर्निंग 10 एम में आपको इसमें पार्टिसिपेट करना है। पार्टिसिपेट करने से कोई नुकसान नहीं होने वाला है, आपको बेनिफिट ही मिलने वाला है। तो इस टेस्ट में जरूर पार्टिसिपेट करना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, तो अभी इनरोल करिए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक टॉपिक है फिजिकल डिफिशिएंट 2017 में आया था। ठीक है, अभी आने की चांसेस जो है वो इस टॉपिक से बढ़ गया है। क्यों? क्योंकि आपको पता है, अभी आपने अगर न्यूज़ सुना होगा तो जो ट्रेड है इंडिया का, फॉरेन ट्रेड, वो 400 बिलियन पार कर चुका है। तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, तो ये एक बहुत ही बड़ा न्यूज बन चुका है। तो इससे जो रिलेटेड टॉपिक है, अब ये क्वेश्चन आने की संभावना है 2022 में। लेट अस सी, देखते हैं आता है या नहीं आता है। आप इसको प्रिपेयर करिएगा, ठीक है। फिर digital cashless economy in India एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप देख सकते हैं डिजिटल इंडिया की हम लोग बात कर रहे हैं, तो यहां तक अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है 2021, अ, 18 के बाद, तो 22 में आने की संभावना जो है वो ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे बिटकॉइन से क्वेश्चन पूछा गया है, लेकिन भारत भी जो है वो डिजिटल करेंसी लॉन्च करने वाला है, तो इससे रिलेटेड न्यूज बन जाता है और वो इसी टॉपिक के अंदर आएगा, तो क्वेश्चन वहां से बनने की चांसेस जो है वो बढ़ जाती है। तो इस टॉपिक को आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। फिर टैक्सेशन की बात करें, टैक्सेशन सिस्टम इन इंडिया, तो ये एक अपने आप में इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसको आपको प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। फिर आगे बात करते हैं इन्वेस्टमेंट एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। अब देखिए इस टॉपिक को भी आपको प्रिपेयर करने हैं। आप देख सकते हैं कि एक क्वेश्चन जो है वो यहाँ 2021 में आया है, 14, 17, 17 में दो क्वेश्चन, 20 में एक, 21 में एक, 22 में मान के चल सकते हैं कि एक या दो क्वेश्चन इससे आ सकता है। Various financial report and indices, अब यहां से देखिए यहाँ पे जो इंडेक्स आते हैं ना वो अलग-अलग तरह के रिपोर्ट के होते हैं, तो उससे कई सारे जो क्वेश्चन है वो आपके बन जाते हैं। तो अलग-अलग तरह का यहाँ पे इंडेक्स होता है, तो आप इसको अपने हिसाब से देख लीजिएगा, क्योंकि एक क्वेश्चन तो आने की संभावना है ही, इससे आ जाएगा। करेंसी इन इंडिया, आप यहाँ पे देखिए ये सारी टॉपिक जो है वो आपको क्लियर होना चाहिए। क्यों क्लियर होना चाहिए? क्योंकि देखिए करेंसी इन इंडिया, आप सभी को पता है कि इंडिया, अ, यूक्रेन और रशिया के बीच में वार चल रहा है, और इंडिया और रशिया के बीच में जो है वो ऑयल इंपोर्ट करने को लेकर इंडिया के बीच में जो है वो डील हुआ है कि इंडिया जो है वो उसको रूपी में और जो रशिया है वो रूबल में जो है वो अपना व्यापार करेगा। तो ये इसी के अंदर आ जाएगा करेंसी इन इंडिया, और इसमें जो कन्वर्टेबिलिटी है रुपीज की, इससे रिलेटेड टॉपिक वो बन जाएगा और यहां से क्वेश्चन आ जाएगा, क्योंकि ये न्यूज में है और बड़ा न्यूज है, ये कोई छोटा न्यूज नहीं है। तो आप इस टॉपिक को प्रिपेयर कर लें। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, ये भी आ, क्वेश्चन बन सकता है, उतना इंपॉर्टेंट आप इसको मत मानिए, ठीक है। आगे चलते हैं, आरबीआई इन इट्स फंक्शन, देखिए ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है अपने आप में। यहाँ पे देख सकते हैं कि 15 21 में आ गया है, 22 में भी आ सकता है, तो इसको अपने हिसाब से आप देख लीजिए। इकोनॉमिक प्लानिंग इन इंडिया, देखिए यहाँ पे 5 ईयर पहले प्लान आया करता था, ठीक है, तो उसकी ऑब्जेक्टिव जो है वो आज भी इस तरीके के प्लान बनते हैं, लेकिन अब ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा है, ठीक है। मैं क्यों कह रहा हूं, इसके पीछे रीजन है। अभी इसके जगह पर जो है वो आप गति शक्ति जो प्लान है उसको आप इसके जगह पर प्रिपेयर कर सकते हैं, तो वहां से आपके जो आउटकम है वो अच्छे तरीके से निकल कर आएंगे, ठीक है। फिर है इंडिया एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, देखिए 2020 में क्वेश्चन बना है, 2016 में आया है, 2021 में भी आ सकता है मे बी, तो इतना वेटेज नहीं है इसका। यहाँ पे देखिए various investment method in India, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि कोरोना की वजह से बहुत सारी जो इन, नई इन्वेस्टमेंट है वो आई है और बहुत सारी जो पहले थी जो कि चली भी गई है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप देख सकते हैं कि केवल 21 में 3 क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो 22 में भी क्वेश्चन आने की जो चांसेस है वो ग्रांटेड इस टॉपिक का चांसेस है कि क्वेश्चन आएगा ही आएगा। फाइनेंशियल रेगुलरिटीज की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 18, 14, 19 में आया है, 20 में नहीं आया है, 21 में भी नहीं आया है, 22 में आने की संभावना हो सकता है, तो एक क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल सकता है। इकोनॉमिक सर्वे एंड बजट, देखिए ये एक ऐसा टॉपिक है ना जिससे मिनिमम आपके एक क्वेश्चन जो है वो बनते ही बनते हैं, तो इसको तो आपको प्रिपेयर कर लेना है। बजट के लिए पूरी बजट पढ़ने की जरूरत नहीं है। बेस्ट जो समरी मैं बताऊं अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से, तो शंकर आईएएस की आती है आईएएस पार्लियामेंट, ठीक है, आप उसकी समरी पढ़ लीजिए, बहुत ही अच्छे मैनर में और बहुत ही कम पेज में जो है वो सारी चीज जो है वो दी हुई है। तो थोड़े से पढ़ के आप आराम से एक से दो क्वेश्चन अगर आया, एक क्वेश्चन आया तो कोई बात ही नहीं है, अगर दो क्वेश्चन आया तो उतना ही से आपका क्वेश्चन अटेम्प्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, तो आपका वहां से काम जो है वो हो जाएगा। तो इकोनॉमिक्स में इतना ही है, ठीक है। ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो इकोनॉमिक्स के अंदर आपको प्रिपेयर करने हैं। देखिए बाकी सब टॉपिक आप कितना टाइम दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं वो नहीं पता है, लेकिन इन सारे को बहुत ही अच्छा टाइम दीजिए, आप इसको बहुत ही सीरियसली अच्छे से प्रिपेयर करिए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।